Hello students, welcome to Topic Touch. इस वीडियो में हम एक unseenpassage का solution करेंगे। ये class 12th के बोर्ड पेपर में 2024 में पूछा गया था। सेट पेपर का नाम है 316 डी डब्ल्यू और ये है 15 मार्क्स का। तो 15 मार्क्स आपके लिए काफ़ी महत्व रखते हैं, तो इसको सॉल्व करना काफ़ी इम्पोर्टेंट है, तो इसको सॉल्व करना काफ़ी ज़रूरी हो जाता है। तो देखिए, unseenpassage का अगर आप सही आंसर देना चाहते हैं तो इसका हिंदी मीनिंग लगाइए सबसे पहले। देखिए, कई टीचर्स आपको ऐसे बता देते हैं कि आप ऐसा करिए, इसका आंसर यहाँ से यहाँ तक लिख लीजिए, इसका यहाँ तक, ठीक है। इस तरीके से सही नहीं होता है। देखिए, unseenpassage में अलग-अलग तरीके के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो कम से कम जैसे 5 क्वेश्चन है, 3 नंबर के एक आता है, पाँच तीन पंद्रह। लास्ट वाला जो क्वेश्चन होता है उसमें 3 क्वेश्चन रहते हैं। तो हर क्वेश्चन जो है ना, कुछ क्वेश्चन काफ़ी इजी होते हैं, आसानी से उनका आंसर दिया जा सकता है, लेकिन कुछ ऐसे होते हैं जिनका आंसर हम तभी दे सकते हैं जब हम पैसेज को पूरा पढ़ेंगे, ठीक है। और लाइन बाय लाइन कभी भी आंसर नहीं देना चाहिए unseenpassage का कि ये ऐसी पूरी की पूरी लाइन लिख दी, ठीक है। इससे जो है ना नंबर आपको पूरे नहीं मिलते हैं। आप अगर उसको सोच समझ के थोड़ा अर्थ लगा लेंगे तो आसानी से आप अच्छे से आंसर दे पाएंगे। तो इस unseenpassage को देखते हैं हम। इस चैनल पर आपको बहुत से unseenpassage मिल जाएंगे जो 2024 में 23 में पूछे गए हैं, तो उनको आप उनकी भी प्रैक्टिस कर लीजिए, जिससे कि आप आसानी से कोई सा भी unseenpassage सॉल्व कर पाओ। देखते हैं इसका अर्थ। A man who possesses a strong will and firm determination. देखिए यहाँ तक, अ मैन एक व्यक्ति, हु मीन्स जो, पजेसेस मतलब अधिकारी है या ग्रहण करता है, ठीक है। अधिकारी है किसका? Strong will का, यानी कि मजबूत इच्छा शक्ति। विल का अर्थ है यहाँ पर इच्छा शक्ति। तो एक व्यक्ति जो मजबूत इच्छा शक्ति का अधिकारी है, and firm determination. Firm means दृढ़ और determination, फर्म determination दोनों का अर्थ हो जाएगा दृढ़ निश्चय। तो एक व्यक्ति जो मजबूत इच्छा शक्ति और दृढ़ निश्चय का अधिकारी है, मतलब ऐसा व्यक्ति जिसके पास इच्छा शक्ति भी अच्छी है और उसके पास दृढ़ निश्चय है, वो व्यक्ति क्या करता है? फाइंड्स पाता है ऑल डिफ़िकल्टीज सॉल्व्ड, सभी परेशानियों को सॉल्व्ड, हल, यानी कि सभी परेशानियों को वो सॉल्व कर लेता है, हल कर लेता है। टू हिम उसके लिए, there are a number of ways, उसके लिए देयर आर यानी कि हैं, अ नंबर ऑफ मीन्स बहुत से, वेज मीन्स तरीके, उसके लिए बहुत से तरीके हैं। ओपन To steer clear of all dangers and difficulties. देखिए उसके लिए बहुत सारे तरीके हैं ओपन खुले हुए। टू स्टीयर क्लियर ऑफ, इस पूरे का अर्थ है बचने के लिए। स्टीयर क्लियर ऑफ का मतलब बचने के लिए। ऑल डेंजर्स सभी खतरे, एंड डिफ़िकल्टीज और कठिनाइयाँ। तो उसके लिए सभी खतरे और कठिनाइयों से बचने के लिए बहुत सारे रास्ते खुले हैं। सच अ मैन मतलब ऐसा व्यक्ति, goes on working hard, goes on मतलब होता है कंटिन्यू करना किसी काम को, ठीक है। गोज ऑन वर्किंग हार्ड मतलब काम करता रहता है, कठिन परिश्रम करता रहता है। एंड और इवन if यद्यपि यानी कि या यदि ही फेल्स, यदि वो फेल भी होता है, फेल मतलब असफल होना, तो he is never downcast. Downcast का मतलब होता है निराश होना, तो वो कभी भी निराश नहीं होता है। Failures make him all the more determined. Failures यानी कि असफलताएँ, ठीक है। सक्सेस मीन्स देखिए सफलता होता है, फेलियर मीन्स असफलता। तो सक्सेस का एंटोनिम फेलियर है, इसी में पूछा गया है, ध्यान रखना। Failures make him all the more determined, जो फेलियर होते हैं असफलताएँ, उसे और ज़्यादा, मोर मतलब और ज़्यादा, डिटरमाइंड मतलब दृढ़ निश्चयी, उसे और ज़्यादा दृढ़ निश्चयी बनाती हैं। एंड और ही परसिस्ट, ही यानी कि वह, परसिस्ट मतलब कायम रहना, इन हिज टास्क, टास्क मतलब वर्क यानी कि काम, वो अपने काम में कायम रहता है। टिल मीन्स तक, टिल ही अटेंस, अटेन माने प्राप्त करना, अटेंस प्राप्त करता है, जब तक वो प्राप्त कर ले the desired success. Desired means means होता है वांछित सफलता, सक्सेस मीन्स सफलता। जब तक वो वांछित सफलता प्राप्त ना कर ले तब तक वो अपने काम में परसिस्ट रहता है। परसिस्ट मतलब कायम रहता है, लगा रहता है अपने काम में। देयरफॉर इसलिए the man who works hard, एक व्यक्ति जो कठिन परिश्रम करता है, विद अ strong रेजोल्यूशन यानी कि strong यानी कि मजबूत, रेजोल्यूशन यानी कि इच्छा शक्ति या दृढ़ संकल्प, ठीक है ना, यहाँ पर समझिए दृढ़ संकल्प। The man who works hard with a strong resolution, एक व्यक्ति जो मजबूत दृढ़ संकल्प, and unshaken will, unshaken will का मतलब दृढ़ इच्छा शक्ति। इसका अर्थ है देखिए strong रेजोल्यूशन का अर्थ है दृढ़ संकल्प, इसका अर्थ है अनसेकन विल का दृढ़ इच्छा शक्ति। तो एक व्यक्ति जो दृढ़ संकल्प और दृढ़ इच्छा शक्ति के साथ काम करता है, अचीव्स वो व्यक्ति प्राप्त कर लेता है सक्सेस सफलता, and makes his fortune, fortune means भाग्य, और अपना भाग्य बना लेता है।
It is a folly, ये मूर्खता है, टू सपोज मान लेना, दैट की वेल्थ, फेम और पावर, कि जो धन है, फेम है, प्रसिद्धि है और शक्ति है, आर मीन्स हैं, आर होते हैं अचीव्ड मतलब प्राप्त करना, प्राप्त कर लिए जाते हैं बाय लक भाग्य से और डेस्टिनी। डेस्टिनी का मतलब ही वही होता है तकदीर, मुकद्दर, भाग्य, ठीक है ना। तो ये देखिए इट इज़ अ फॉली, ये मूर्खता है कि ये मान लेना कि धन, प्रसिद्धि और ताकत जो है वो भाग्य से या तकदीर से प्राप्त की जाती हैं। A man can be the builder, एक व्यक्ति हो सकता है बिल्डर, बिल्डर मतलब एक बनाने वाला, ठीक है, of his own fate, sorry of his own fortune, अपने स्वयं के भाग्य को बनाने वाला हो सक, हो सकता है। By sheer dint of, by sheer dint of means होता के बल पर, परसिवरेंस यानी कि लगन, यानी कि लगन के बल पर, इंडस्ट्री यानी कि मेहनत, एंड स्ट्रॉन्ग विल मजबूत इच्छा शक्ति। तो एक व्यक्ति बिल्डर हो सकता है यानी कि निर्माता हो सकता है ऑफ हिज ओन फॉर्च्यून, अपने खुद के भाग्य का, बाई शीयर डेंट ऑफ के बल पर, परसिवरेंस लगन और इंडस्ट्री यानी कि मेहनत, एंड स्ट्रॉन्ग विल मजबूत इच्छा शक्ति। The man who is lazy, वो व्यक्ति जो लेजी होता है, आलसी होता है, स्लगिश सुस्त या निष्क्रिय होता है, एंड और रेफरेंस मतलब दूर रहता है, फ्रॉम डूइंग करने से, हिज ड्यूटीज़ अपने कर्तव्य, अपने कर्तव्य करने से दूर रहता है। वो व्यक्ति इनवाइट्स मतलब आमंत्रित करता है ट्रबल परेशानी को, एंड सफरिंग कष्ट को, परेशानी और कष्ट को वो इनवाइट करता है, आमंत्रित करता है इन हिज लाइफ अपने जीवन में। तो एक व्यक्ति जो कि लेज़ी होता है, स्लगिश सुस्त होता है और अपने ड्यूटी से दूर रहता है, का ड्यूटी मतलब अपने कर्तव्य से दूर रहता है, वो व्यक्ति परेशानी और दुखों कष्टों को अपने जीवन में इनवाइट करता है, आमंत्रित करता है। ये इसका अर्थ हो गया। अब इसके क्वेश्चन देखते हैं। देखिए, what is necessary to get success in life, जीवन में सक्सेस पाने के लिए क्या ज़रूरी है। तीन नंबर का क्वेश्चन है ये। Hard work, a strong resolution, hard work यानी कि कठिन परिश्रम, दृढ़ निश्चय, एंड और एन अनशेकन विल यानी कि एक मजबूत इच्छा शक्ति।
अब यहाँ से देखिए इतना हमने लिख दिया और यहाँ से पूरा लिख देंगे is necessary to get success in life, is necessary to get get success in life. देखिए ये हमें कहाँ से मिला, यहाँ पर दिया हुआ है, ये देखिए सक्सेस मिल गया आपको। अचीव मीन्स प्राप्त करना, गेट मीन्स प्राप्त करना, ठीक है, मतलब यहाँ पर सक्सेस पाने की बात हो रही है। अब हम इसको यहाँ पर देखेंगे कौन-कौन सी चीज़ें सक्सेस पाने के लिए ज़रूरी हैं। वर्क्स हार्ड, ये क्रिया दी है, ठीक है, वर्क्स हार्ड क्रिया है, हम इसको नाउन बनाएंगे तो हार्ड वर्क लिखेंगे, ठीक है ना, हार्ड वर्क। और क्या है, strong resolution, unshaken will, ये चीज़ें तीन ये हमने लिख ली और इससे बना दिया answer. Hard work, a strong resolution and a unshaken will is necessary to get success in life. Question number B देखते हैं, how do failures help achieve the desired success. तो देखिए कैसे जो फेलियर्स होते हैं, असफलताएं होती हैं, हेल्प करती हैं अचीव यानी कि प्राप्त करने में the desired success. Desired means होता है इच्छुक, जिसकी इच्छा हो, या वांछित, सक्सेस मीन्स सफलता। तो फेलियर्स यानी कि असफलताएं कैसे वांछित सफलता प्राप्त करने में हेल्प करती हैं, मदद करती हैं। तो देखिए इसका आंसर है फेलियर्स मेक्स अ पर्सन, जो फेलियर्स होते हैं, असफलताएं होती हैं, वो एक व्यक्ति को बनाती हैं all the more determined. Determined मतलब दृढ़ निश्चयी, ज़्यादा दृढ़ निश्चयी बनाती हैं। And he persist in his task, और वह अपने टास्क में कायम रहता है। परसिस्ट मतलब लगातार काम करते रहना, कायम रहना अपने काम में, टास्क मतलब काम में वो कायम रहता है। दस इस प्रकार से failures help achieve the desired success. हमने यहाँ से देखिए ये लिख दिया इतना। अब इसका आंसर देखिए कहाँ दिया है, किस तरीके से इसमें चेंज किया गया है। तो देखिए यहाँ पे मिलेगा आपको फेलियर वाला, डिज़ायर्ड सक्सेस उसमें दिया है, तो हम वो शब्द देखेंगे तो हमें उससे पता चल जाएगा, ठीक है। तो ये है देखिए डिज़ायर्ड सक्सेस यहाँ पे लिखा है, तो इसका आंसर देखिए यहाँ से शुरू हुआ है। फेलियर्स मेक्स हिम, जो फेलियर्स असफलताएं होती हैं उसे बनाती हैं। अब यहाँ पर एक पर्टिकुलर व्यक्ति की बात चल रही है, जब हम आंसर लिखेंगे तो हिम का हमने अ पर्सन कर दिया। यही बातें आपको ध्यान रखनी पड़ती हैं, यही चेंज लाना पड़ता है, इसलिए कभी भी आपको एज इट इज़ शब्द नहीं उतारना है।
All the more determined and he, अब ही अगर पर्सन यहाँ पर हमने पर्सन लिखा है तो ही या सी लिख सकते हैं, परसिस्ट इन हिज टास्क, ठीक है। अगर हम सी लिखेंगे तो her, till he attains the desired success, ये पूरा हो गया। इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन है, who is the builder of his own fate. Builder means निर्माता, ओन फॉर्च्यून, सॉरी ये फॉर्च्यून लिखा है, खुद के भाग्य का, फॉर्च्यून यानी कि भाग्य का निर्माता कौन होता है। तो देखिए अ मैन एक व्यक्ति, हु वर्क्स जो काम करता है, विद परसिवरेंस, परसिवरेंस यानी कि लगन, लगन के साथ, इंडस्ट्री मेहनत, एंड स्ट्रॉन्ग विल मजबूत इच्छा शक्ति। तो एक व्यक्ति जो लगन, मेहनत और मजबूत इच्छा शक्ति के साथ काम करता है, is the builder of his own fortune, अपने खुद के भाग्य का निर्माता होता है। तो इसका आंसर देखिए यहाँ पर, देखिए जो ओन फॉर्च्यून की बात की गई है वो शब्द हमें यहाँ पर मिला, खुद का भाग्य। तो इस ये जो यहाँ से लेकर यहाँ तक ये सेंटेंस है, यहाँ तक इसमें इस बारे में बात की गई है। तो इससे उस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग हम आंसर को ढालेंगे। तो देखिए अ पर्सन, अब a man, sorry a man दिया है यहाँ पर, देखिए अ मैन, अब हम यहाँ पर हु लगाया है अपनी तरफ से, यानी कि एक व्यक्ति जो वर्क्स काम करता है विद परसिवरेंस। देखिए यहाँ पर एक व्यक्ति हु वर्क्स, अब यहाँ पर देखिए हु वर्क्स, हु मतलब जो वर्क मीन्स काम करता है, with perseverance, industry and strong will, यानी कि मजबूत इच्छा शक्ति के साथ, वो व्यक्ति क्या होगा, builder of his own fortune. ये इसका हम पूरा अगर ये लिख दें ना सीधा तो भी आंसर यही हो जाएगा, a man can be the builder of his own fortune by sheer dint of perseverance, industry and strong will. अगर यहाँ से यहाँ तक लिख दिया ना तो भी आपको पूरा नंबर मिलेगा। इसके बाद आगे देखते हैं, what kind of people invite miseries in their life, यानी कि व्हाट काइंड ऑफ पीपल, किस प्रकार के लोग इनवाइट आमंत्रित करते हैं, मिजरीज दुखों को, इन देयर लाइफ अपने जीवन में, किस प्रकार के लोग अपने जीवन में दुखों को आमंत्रित करते हैं। तो a man who is lazy, जो व्यक्ति लेजी होता है, स्लगिश होता है, स्लगिश का मतलब होता है सुस्त या निष्क्रिय, and does not do his duties, अपनी ड्यूटीज़ नहीं करता, वो मिजरीज यानी कि दुखों को इनवाइट करता है। तो मिजरीज जो दुख की बात है वो कहाँ की गई है, हमें इसमें देखना है। देखें देखिए द मैन, वो व्यक्ति जो लेजी होता है, स्लगिश होता है, and refrain from his duties, क्या है, सफरिंग हिज लाइफ है ना, सफरिंग मतलब कष्ट सहना, ट्रबल मीन्स भी कष्ट होता है, दुख होता है, मिजरी एक ही बात है। तो वो व्यक्ति जो लेजी होता है, स्लगिश होता है और refrains from doing his duties, हमने यहाँ पर इसको थोड़ा चेंज किया है, does not do his duty लिख दिया। अगर हम ये एज इट इज़ लिख दें तो भी हमारा सही माना जाएगा। वो व्यक्ति invite troubles and suffering in his life. अब यहाँ पर आंसर में लिख-, लिखा है, जो क्वेश्चन में पूछा गया कि दुखों को आमंत्रित करता है, तो ये, ये शब्द हटा के हो गया है miseries, invite miseries in his life. इन चीज़ों को आपको समझना है, ठीक है ना। ये लिखा in invite miseries in their life. Question number E है। अब ये, ये जितने भी क्वेश्चन थे ये सब तीन तीन नंबर के थे, और ये ई वाला इसका पहला ये एक नंबर का है, ये भी एक नंबर का है, लास्ट वाला ये भी एक नंबर का, यानी कि ई के तीनों मिलाकर तीन नंबर के हो जाएंगे। Explain the underlined portion of the passage. Passage का जो अंडरलाइंड पोर्शन है उसको एक्सप्लेन करना है। देखिए उसका एक्सप्लेन इंग्लिश मीनिंग लिखना पड़ता है आपको। तो देखिए to steer clear of, steer clear of का मतलब होता है बचने के लिए, ऑल डेंजर्स सभी खतरे, ठीक है, सभी खतरों से, एंड डिफ़िकल्टीज कठिनाइयों से बचना। Steer clear of all dangers and difficulties, सभी खतरों और, और कठिनाइयों से बचना। तो हम थोड़ा चेंज कर देंगे इसमें, सीयर क्लियर ऑफ मतलब बचना, तो हम इसकी जगह लिख देंगे स्टे अवे। क्या लिख देंगे, स्टे अवे, फिर हो जाएगा of all dangers and difficulties. ये उसको हमने एक्सप्लेन कर दिया है बस। देखिए या देखिए थोड़ा और चेंज इस तरीके से भी लिख सकते हैं, to stay to stay away from, दूर रहना, फ्रॉम एनी डिफ़िकल्ट सिचुएशन, किसी भी कठिन परिस्थिति से दूर रहना, इस तरीके से भी, ठीक है। आपका एक्सप्लेन करने का तरीका थोड़ा बहुत अलग हो सकता है, लेकिन आपको जो वर्ड लिखे हैं उसमें वही नहीं लिखना है, थोड़ा आपको डिफरेंट लिख देना है। उसका अर्थ अगर आपको समझ में आता है तो इंग्लिश में दूसरे तरीके से उसको एक्सप्लेन कर दीजिए, आपको नंबर मिल जाएगा। अगला देखते हैं, write the opposite for success. Success मतलब सफलता, अपोजिट फेलियर। इसी में देखना आपको पैसेज में, फेलियर तो आपने कई बार देखा है। Write the adjective form of the word resolution. Resolution का मतलब क्या होता है, संकल्प। तो इसका रेजोल्यूट मतलब संकल्प करने वाला व्यक्ति, दृढ़ संकल्पी, दृढ़ निश्चयी। इसका मतलब क्या हो जाएगा, दृढ़ निश्चयी, ये इसका अर्थ हो जाएगा।
तो वीडियो आपको पसंद आया हो लाइक ज़रूर कीजिएगा। और भी unseenpassage इस चैनल पर आपको मिल जाएंगे जो कि 2024 में, 23 में और 22 में पूछे गए हैं। उनकी प्रैक्टिस कर लीजिए, इससे आपको क्या होगा, unseenpassage सॉल्व करने का एक आइडिया लग जाएगा। उसके डिफ़िकल्ट वर्ड को भी याद कर लीजिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।